नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, जिला नागपुर, विधानसभा रामटेक और नगर परिषद कन्हान पिपरी। नागपुर सुनते ही अगर मैं कहूँ कि किसी बड़े व्यक्तित्व का या फिर बड़े पॉलिटिशियन का नाम अगर आपको सोचना है तो सबसे पहले पूरे देश में सबसे पहला नाम सोचते हैं लोग नितिन गडकरी। और सोचना भी चाहिए, क्योंकि गडकरी जी के बारे में ये कहा जाता है कि गडकरी बड़े अच्छे नेता है, बड़े सुलझे हुए नेता है और सीधी बात करते हैं और उनके कामों में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते हैं। जनरली यही बातें की जाती है और देश भर में इनकी चर्चा होती है और हम सब के लिए बड़े गर्व की बात है। लेकिन नगर परिषद कन्हान अंतर्गत एक ब्रिज जिसको बोल सकते हैं जो कन्हान और कामटी को अटैच करता है, एक सितंबर 2022 को नितिन गडकरी खुद आते हैं और इस ब्रिज का उद्घाटन करते हैं। हालाँकि इस ब्रिज को बनने में सात से आठ वर्ष लग गए और अभी एक वर्ष भी पूरे नहीं हुए हैं और बिना एक वर्ष पूरे हुए ये हाल देखिए ब्रिज का ये कैसा है। ये कहीं से भी ऐसा लगता नहीं है कि हम जिस ब्रिज की बात कर रहे हैं वो नितिन गडकरी के जिले की और खास करके उस ब्रिज की बात कर रहे हैं जिसको नितिन गडकरी आ करके खुद उद्घाटन करते हैं। देश भर में चर्चा होती है कि नितिन गडकरी उन ठेकेदारों को माफ़ नहीं करते जिनके जो गलत काम करते हैं, लेकिन इस काम के अगर ठेकेदारों की जांच की जाए ना तो पता नहीं कितने ठेकेदारों की लिस्ट लग जाएगी, क्योंकि जिसको काम मिला वो और अभी तक पेटी पे जितने लोगों ने सब कॉन्ट्रैक्ट पे काम लिया वो, ऐसे एक लंबी चौड़ी लिस्ट बनती है। और इस लिस्ट में कई बीजेपी के लीडर्स या फिर लीडर के जो पास वाले होते हैं वो, या फिर कई विधायक या विधायक के पास वाले होते हैं वो, इनका कहीं ना कहीं डायरेक्ट इनडायरेक्ट मामला जुड़ा होता है। अब बीजेपी इस चीज़ की अगर जांच करे तो समझ में आए कि बीजेपी के किन नेताओं के, किन मंत्री के, किन विधायकों के या पूर्व विधायकों के लोगों का तार इस ब्रिज को बनाने में जुड़ा है और कितने करोड़ों का गमन हुआ है। हालाँकि इससे पहले जो पुराना ब्रिज हुआ करता था वो डेढ़ सौ साल पुराना लगभग जिसे बताया जाता है, जिसे ब्रिटिश कालीन समय में ही बनाया गया था। आज भी इससे ज़्यादा सुरक्षित वो लगता है लोगों को चलने में, क्योंकि जब ये नया नया बना तो लोगों को लगा ये अच्छा है, लेकिन जिस तरीके से इस ब्रिज की क्वालिटी को हम चेक कर रहे हैं, देख रहे हैं, तो इस पे, इस पे अपने आप में एक बड़ा प्रश्न उठता है, एनएचआई पे भी उठता है और इस संबंधित इस विभाग में जितने भी लोग काम कर रहे हैं तो उन सब पे उठता है और खास करके उन ठेकेदारों की जांच होनी चाहिए। ये क्या लेवल का ब्रिज है ये मुझे बताने की जरूरत नहीं, आप साफ देख सकते हैं। एक साल के अंदर सीमेंट का ब्रिज, हाल ये गडकरी, नितिन गडकरी के जिले का। फिर देश विदेश में जो चर्चाएं होती हैं उस पर क्या ये ब्रिज एक बड़ा प्रश्न निर्माण नहीं करता है? अपने आप में एक बड़ा प्रश्न है। और क्या इस पे नितिन गडकरी जैसे लोग कार्रवाई करेंगे? अब इससे होता एक चीज और है कि जो कन्हान और आसपास के क्षेत्रीय जो नेता हैं वो आके आते हैं, सर्वे करते हैं, दौरा करते हैं, मैं ये कर दूंगा, मैं आंदोलन कर दूंगा, दस दिन में ठीक कर दो, पंद्रह दिन में ठीक कर दो, और होता कुछ नहीं है। ऐसे नेता अपना घर भर लेते हैं, अधिकारियों द्वारा कुछ पैसे पहुंच जाते हैं, नेता गायब हो जाते हैं। अब नेताओं को नहीं दिख रहा है कि ये ब्रिज ऐसा है, फिर कोई नेता आएंगे, सवाल उठाएंगे, आवाज उठाएंगे, दस दिन का समय देंगे, थोड़ा बहुत लेपअप होती होगी इस पे, उसके बाद नेताओं के घर में लाख, दो लाख, पांच लाख, दस लाख रुपए पहुंच जाएंगे और मामला यहीं खत्म हो जाएगा। लेकिन खिलवाड़ किसके साथ हो रहा है, कौन से व्यक्ति के साथ हो रहा है खिलवाड़? तो सिर्फ आम व्यक्ति, जो साधारण व्यक्ति है, उनके साथ हो रहा है खिलवाड़। तो इस वीडियो को अगर संबंधित अधिकारियों तक, मंत्रियों तक, नेताओं तक पहुंचता है तो मैं समझूंगा कि इस वीडियो बनाने का मेरा कार्य सफल हुआ और इस पे तुरंत कार्रवाई होनी चाहिए। आप देखते रहें आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ, सिर्फ INBCN NEWS पे, सच दिखाए बिना छुपाए। जय हिंद।